पूर्व क्रिकेटर और मौजूदा सांसद Gautam Gambhir अक्सर अपने तीखे और विवादास्पद बयानों के चलते सुर्खियों में बने रहते हैं, लेकिन आज Gautam Gambhir ने कुछ ऐसा ऐलान किया है जिसके बाद राजनीति और खेल जगत में खलबली मची हुई है। गौतम ने अपने Poltical Career पर फुल स्टॉप लगाकर राजनीति से संन्यास लेने का फैसला किया है। 2024 के लोकसभा चुनाव नजदीक है और ऐसे समय पर मौजूदा सांसद Gautam Gambhir का ये डिसीजन लोगों को सरप्राइज कर रहा है। आपको बता दें, Gautam Gambhir ने अपने ट्विटर के आधिकारिक अकाउंट से इस बात की जानकारी दी है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा, मैंने माननीय पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा जी से मुझे अपने राजनीतिक कर्तव्यों से मुक्त करने का अनुरोध किया है ताकि मैं अपनी आगामी क्रिकेट प्रतिबद्धताओं पर ध्यान केंद्रित कर सकूं। मुझे लोगों की सेवा करने का अवसर देने के लिए मैं माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और माननीय गृह मंत्री अमित शाह जी को ईमानदारी से धन्यवाद देता हूं। जय हिंद। इस खबर के बाद लोगों ने Gautam Gambhir को ट्रोल करना भी शुरू कर दिया है। मिहिर झा नाम के यूजर लिखते हैं, इनमें से अधिकतर क्रिकेटर और फिल्मी सितारे चुनावी चमत्कार हैं, वो लंबी अवधि के लिए नहीं है। डॉक्टर नीमो यादव कमेंट्री नाम के अकाउंट से गौतम के इस ट्वीट पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा गया, लेकिन मैंने सुना है कि बीजेपी ने आपकी पार्टी विरोधी गतिविधियों के कारण आपको लोकसभा टिकट देने से इनकार किया, कर दिया है, क्योंकि आप इसके लिए ममता शासित और शाहरुख खान के स्वामित्व वाली केकेआर का मार्गदर्शन कर रहे हैं और योगी शासित लखनऊ को छोड़ रहे हैं। इनकॉग्निटो नाम के यूजर ने लिखा, मुझे नहीं लगता कि गौतम को वैसे भी टिकट मिल रहा था, टिकट देने का कोई मतलब नहीं है। मशहूर हस्तियों को और उन्हें सांसद बनाओ, वे हमेशा किसी न किसी चीज में व्यस्त रहेंगे और उनका निर्वाचन क्षेत्र उनके दिमाग में आखिरी चीज है। मुझे उम्मीद है कि बीजेपी इस बार किसी सेलिब्रिटी के बजाय पार्टी से किसी कार्यकर्ता को टिकट देगी। नेहा नाम की यूजर लिखती है, मुझे नहीं लगता आपको टिकट मिल गई, सेफ साइड के लिए ये ट्वीट है। जितेश नाम के यूजर लिखते हैं, सूत्रों का कहना है कि विराट से उस झगड़े के बाद आपको टिकट नहीं दिया गया है। Gautam Gambhir इससे पहले यानी कि कल भी ट्रोल हो रहे थे, कारण उनके द्वारा पोस्ट की गई एक तस्वीर थी। अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर Gautam Gambhir ने एक फोटो को पोस्ट किया। इस तस्वीर में वो कोलकाता नाइट राइडर्स की जर्सी में डी आर एस की मांग कर रहे, करते हुए नजर आ रहे थे। इसके कैप्शन में गौतम गंभीर ने लिखा कि अंपायरों के साथ मेरा रिश्ता बहुत ही अच्छा रहा है। गंभीर के मुताबिक मैदान पर अंपायर के साथ उन्होंने अपनी कप्तानी में टाइम निकाला है। गौतम गंभीर के इस पोस्ट पर भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व ऑलराउंडर खिलाड़ी युवराज सिंह और पूर्व स्पिन गेंदबाज हरभजन सिंह ने कमेंट किया। गौतम गंभीर अपनी तस्वीर में अंपायर की तरफ उंगली दिखाते हुए नजर आ रहे थे, जिसको देखकर युवराज सिंह ने लिखा, ज्यादा उंगली मत दिखा जी जी। हरभजन सिंह ने भी ऐसा कहते हुए गंभीर को ट्रोल कर दिया। आप गौतम गंभीर के राजनीति संन्यास पर क्या सोचते हैं, हमें नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।